तो दोस्तों केसे हो आप लोग आशा करता हूँ आप सबी लोग अच्छे होंगे वेल दोस्तों मैंने पिछले दिलों एक जो है गेम का इंस्ट्रॉल करा था ग्राफिका नहीं लगाया था उसके चलते ना जो गेम वगेरा काफी लेग हो रही थी और काफी लोगों के कमेंट्स आए कि सर जो है आपकी गेम काफी लेग हो रही है और PC पे लेग चल रहा है वगेरा वगेरा काफी लोगों के कमेंट्स आए थी वेल आज यहाँ पे मैं आपको ग्राफिक कार लगाने के बाद का गेम प्ले आपको दिखाने वाला हूँ और आपका जो भी डाउट है कि यार ग्राफिक कार लगाने के बाद भी जो गेम लेक होता है कि नहीं होता है ठीक है अगर आपने हमारा PC पार्ट वाला वीडियो नहीं देखा है तो मैं आपको आई बटन में जो है वीडियो दे दिता हूँ वहाँ जाके जो है मेरा PC बिल्ड के बारे में जान सकते हैं कि मैंने कौन सा PC बिल्ड करा था और कौन से component वगेरा मैंने यूज करे थे ठीक है तो चलिए मैं आपको अपना PC बता देता हूँ और मैं gameplay जो करता हूँ वो भी हमें आपको दिखा देता हूँ तो यहाँ पर जिसे की देख सकते हैं अभी मेरे पास जो PC हैं उसके अंदर भी मैंने GTFI को चालू कर दिया है गेम को ठीक है और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह एक wireless remote है जिसको मैं इस game को प्ले करने के दोरा न यूज करता हूँ यह keyboard है और यह mouse है जिसका वीडियो भी मैंने आपको बता दिया था और यह रहा हमारा finally PC जिसके अंदर दो fan लगे हुए है और यह CPU fan है और यह जो है एक लग से fan है जो कि अंदर की हवा को बाहर निकलता है वगिरा वगिरा और यहाँ पर हमारा पास जो ग्राफिक कार है वो है Asus का ग्राफिक कार ठीक है तो अभी ग्राफिक कार लगा हुआ है और यहाँ पर जो है GTFI जो है मैंने चालूब कर दी है ठीक है चलिए अब जो है हम GTFI को जो है आपको प्ले करके दिखा देते हैं कि किस तरह से जो है हमारे PC पर ग्राफिक कार के साथ यह GTFI चलती है ठीक है तो मैं कैमेरे को जो है ट्राइबोड पर लगा देता हूँ ठीक है तो दूस्तों यहाँ पर मेरे पास एक wireless गेमपेड है और इसको मैं PC के साथ कर लेता हूँ और आपको गेमपले दिखा देता हूँ ठीक है और इस गेमपेड के बारे में अगर जाना चाते तो इसका भी मैंने वीडियो बना चुका हूँ अगर आप जाके मेरे चैनल पर देख सकते है ठीक है तो जैसा कि दूस्तों यहाँ पर जो गेमपेड है मेरे PC के साथ कनेक्ट हो गया है अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा गेमपलेग बना के देखा देता हूँ तो अब यहाँ पर हम बार जाते हैं तो जैसा कि दूस्तों देख सकते हैं काफी स्मूथ रन करती है गेम और जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं और मेरे पास जो ग्राफिक काड है वो 1060 ग्राफिक काड है GTA का GTX NVIDIA का ठीक है और इसका भी वीडियो में बना चुका हूँ अकर आप ने नहीं देखा तो आप जाके देख सकते हैं और यहाँ पर इसके टैक्चर्स भी आप देख सकते हैं और रिजल्ट वगेरा भी आप भी देख सकते हैं तो भाई GTA वगेरा जो है मेरे PC पे काफी स्मूथ रन करती है और कोई इस्यू नहीं है मुझे ठीक है तो और भी थोड़ा मैं आपको प्ले करके दिखा देता हूँ तो भाई साब मैंने पूरा PC का वीडियो बना चुका हूँ और उसका वीडियो भी मैं आपको आई बटन में दे देता हूँ वाँ पर जाके देख सकते हैं कि मेरे PC कन्फिगरेशन क्या है ठीक है और भाई मेरे PC के अंदर ना मैं काफी अच्छी गेमिंग कर लेता हूँ स्ट्रीमिंग करना चाहूँ तो भी कर सकता हूँ और वीडियो एडिटिंग वगेरा भी अगर करना चाहूँ तो मैं अपने PC में कर सकता हूँ ठीक है यहां था कि 4K की वीडियो रिकॉर्डिंग अगर एडिटिंग वगेरा मुझे करनी होगी तो भी मैं एक आसानी से कर लेता हूँ ठीक है और काफी लोग कहते कि यार गेम वगेरा जो है लेग हो रही है पर भाई आप देख सकते हैं कि मैंने ग्राफिक कार के बिना का इंस्टॉलेशन करा था तब उसका मैंने गेम प्ले बनाए था तब ही क्या हुआ था कि काफी लेग कर रही थी और एक्चुली मेरे PC के अंदर ज कुछ पता नहीं पर दोस्तों मैं बता दूँ कि एक्चुली मैंने ग्राफिक आट नहीं लगाए था उसके चलते ना जो है गेम लेग हो रही थी ठीक है और आप मैंसुस कर सकते हैं कि मेरी गेम किस तरह से एकदम स्मूथ चल रही है ठीक है तो दोस्तों जैसा कि देखा कि यहाँ पर मैंने अपने पीची के अंदर जो गेम खैला वो काफी समूथ रन करी है और काफी अल्ट्रा हाई पर मैंने गेम खेला है और फूल सेटिंग में मैं गेम खिल रहा हूYou फिर भी कोई इसऑ नहीं कोई भी लेग नहीं है क्योंकि मैंने जो गेम इंस्छालेशन वा तो उसका भी link में आपको i button में दे दूँगा आप वहाँ जाके जो है वीडियो को वगेरा देख सकते हैं कि मैंने कौन-कौन से components वगेरा पीसरी बिल्ड करने के दोरान यूस करे थे ठीक है तो वीडियो को like कर देना और channel को subscribe कर लेना और मिलते हैं एक और वीडियो में तब तक के लिए फंदे मात्रम